Hey guys, welcome back to my channel Deepika style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ वो है sweet corn stick, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी सा और टेस्टी सा है। बच्चों को तो बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। Sweet corn sticks बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, बहुत ही अच्छा है। sweet corn खाना बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, टेस्टी होता है। तो चलिए फिर इस रेसिपी को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा कि मैंने किस तरीके से इसको बनाया है। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं sweet corn sticks. अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।
तो sweet corn stick बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे कॉर्न लेना है, जिसको हम भुट्टा भी बोलते हैं, मक्का भी बोलते हैं। तो सबसे पहले हम इसका कवर निकाल देंगे, ये ऊपर का। तो ये देखिए, इसका मैंने यहाँ पे ऊपर का कवर निकाल दिया है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप फ्रोज़न मक्का भी ले जा, ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसको बॉईल कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है। पैन में पानी हमें इतना रखना है कि आराम से बॉईल हो जाए। तो चलिए फिर हम इसको पहले बॉईल कर लेते हैं अच्छे से। तो ये देखिए, अच्छे से भुट्टा बॉईल हो चुका है और अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। उसके बाद हम इसका यूज़ करेंगे। तो ये देखिए, भुट्टा अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अब हमें इसको दो भागों में डिवाइड कर देंगे पहले। तो ये देखिए, इसको हमने डिवाइड कर दिया है। आधा इसको चाकू की मदद से हमने इसको काट दिया है। तो स्टिक बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे स्टिक चाहिए। तो यहाँ पे मैंने टूथपिक का यूज़ किया है। तो टूथपिक में हमें भुट्टे को फंसाना है। तो मैं बताती हूँ आपको किस तरीके से आपको ये फंसाना है। तो ये देखिए, कुछ इस तरीके से हम भुट्टे के दाने को हम इसमें फंसाएंगे। तो सारे हम फंसा लेते हैं पहले भुट्टे के दाने। तो ये देखिए, कुछ इस तरीके से मैंने रेडी किए हैं स्टिक्स। तो अब हम इनको डीप फ्राई करेंगे पहले। तो ये देखिए, क्रिस्पी से कॉर्न मैंने अच्छे से डीप फ्राई कर लिए हैं। स्टिक्स बन के तैयार नहीं है अभी। अब इसमें थोड़ा सा हम मसाला ऐड करेंगे। तो इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि ये अच्छे क्रिस्पी हो जाएं। तो चलिए फिर बनाते हैं अब। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले यहाँ पे sweet corn जो थे उसको अच्छे से स्टिक्स में फंसा लिया है। तो अब बाकी जो मसाले हैं वो मैं दिखाती हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर लिया है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एक चम्मच बटर का यूज़ किया है। नमक है तो नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग लीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे एक चम्मच नींबू का रस है और आधा मैंने ग्रीन चिली है आधी, तो उसको बारीक चॉप कर लिया है। लाल मिर्च पाउडर है, ग्रीन चिली मैंने इसलिए कम रखी है क्योंकि लाल मिर्च का भी यूज़ कर रहे हैं हम। और नेक्स्ट यहाँ पे है धनिया पत्ती। तो चलिए फिर शुरू करते हैं बनाना।
तो यहाँ पे एक बाउल में पहले मैंने स्टिक्स को डाला है। नेक्स्ट इसमें मैं डालूँगी लाल मिर्च पाउडर। देन इसके बाद मैं डालूँगी चाट मसाला पाउडर। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे नींबू का रस। नेक्स्ट इसमें मैं डालूँगी ग्रीन चिली। ग्रीन चिली आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं कि आपको कितना तीखा खाना पसंद है। नेक्स्ट यहाँ पे मैं बटर का भी यूज़ कर दूँगी इसमें और अच्छे से मिक्स करेंगे और नमक भी यूज़ करूँगी। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार लीजिएगा और साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे धनिया पत्ती और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे पहले। तो ये देखिए सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम एक सर्विंग बाउल में इसको निकाल लेते हैं। तो ये देखिए सर्विंग बाउल में मैंने इनको रख दिया है अच्छे से और ऊपर से धनिया पत्ती से गार्निशिंग कर दी है। तो Sweet Corn Sticks बनकर तैयार हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगती हैं और देखने में भी बहुत सुंदर लग रही हैं और खाने में तो और ज़्यादा टेस्टी लगेंगी। तो I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे और ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें मेरी वीडियो फ्रेंड्स एंड फैमिली में और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मेरे चैनल को। और जो नए हैं मेरे चैनल पे तो वो भी सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या अदर कोई एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।